आज की कहानी उन लोगों को सुननी चीए जो की resources की कमी की वज़े से अपनी किस्मत को कोस्ते रहते और अपनी जिंदिगी में आगे बढ़ने की ट्राई तक नहीं करते ध्यान से सुनिएगा तो हुआ कुछ यह हो कि एक लड़का काम की तलाश में गाव से बड़े से शहर में पहुंच जाता है अब उसके पास पैसों की कमी होती है इसके लिए उसे जल से जल नोकरी ढूननी थी अब वो आसपास पता करता है तो उसे मालूम पड़ता है कि एक बड़ी सी कम्पनी है वहाँ पे ओफिस बोई की जरूरत है अब जैसी वो वहाँ पर पहुंचता है वहाँ का HR उसका टेस लेने के लिए थोड़ी बहुत ओफिस की क्लीनिंग करवा के देखता है अब उसमें वो परफेक्ट होता है तो वह HR उसे कहता है कि नोकरी ते तुम्हें मिल जाएगी तुम्हें काम करो तुम अपना मेल आइडी दो मैं तुम्हें जोब लेटर भेजता हूं मेल पे तुम्हेकार घर छूड़ का आया है उसके जय में न सो रुपे थे अब वो क्या करता है सामनी उसे एक सूपर मार्केट दिखाए देता है वो वहाँ पे जाता है और सूपर मार्केट से सो रुपे में टमाटर खरीदता है और घर-गर जाकर उन टमाटरों को बेचता है और 100 रुपे से उसके पास 200 रुपे कठे हो जाते है अब वो बैठके यह सोचता है कि यहाँ पर शेहर में जो लोग है न वो इतने व्यस्त हैं कि वो सूपर मार्केट जाकर शायद टमाटर भी नहीं खरीद सकते हैं या रोज मर करके भी रख लिए ऐसे करके बिजनेस बढ़ते चले गया और फिर उसने अपना एक ट्रक भी खरीद लिया फिर वो आसपास की गाम से सब्जियं लेके आता और वहाँ पर बेचता ऐसे करके वो बंदा एक दो साल के अंदर ही मिलिनेर बन गया अब एक बार क्या हुआ कि को बंदा फिर से कहता है कि मेरे पास मेल आईडी तो नहीं है तो वो पॉलिसी वाला जो पॉलिसी बेचने आया था वो इस बंदे को कहता है कि सर इस डिजिटल वर्ड में अगर आपके पास मेल आईडी होता तो आप कहां के कहां होते आपका बिजनेस कहां का कहां पहुंच ज तो फिर वो प्यार से जवाब देता है कि अगर मेरे पास mail ID होता ना, तो आज मैं किसी बड़ी सी company में office boy की नोकरी कर रहा होता हूँ, इसलिए आपके पास अगर resources नहीं हैं, तो उसका रोना रोना बंद करिए और आपके पास जो है, उसकी कीमत को समझिए और वहीं से ही पैस हमारे चल को सब्सक्राइब कर लीजेगा, वीडियो जरूरत मन लोगों को शेर करिएगा और लाइक करना मत भूलेगा, थैंक्यू सो मच